हेलो एवरिवन, वेलकम बेक टू माई चैनल तो सर्दियों के इस मौसम में आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मतर की एक बहुत ही टेस्टी सी और यूनिक सी रेसिपी जिसे अक्सर आप शादियों में, पार्टियों में या फिर रेस्टरेंट और होटर में जाकर ही खाते हैं पर आज इस रेसिपी को मैं बहुत ही आसान तरह से आपको बनाना बताऊंगी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक चरूर कर दीजिए तो चलिए दोस्तों आज की रेसिपी वीडियो को शुरू करते हैं तो आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेनी है यहाँ पे एक कप भर के मतर तो मैंने यहाँ पे फ्रोजन मतर का यूज किया है आप यहाँ पे ताजी मतर भी ले सकते हैं क्योंकि अब मार्केट में बहुत अच्छी मतर आ रही है साथ में ही लेंगे यहाँ पे दो कतोरी भर के मखाने और उसके बाद हम चलते हैं पैन की दरफ तो यहाँ पे हम गैस पे रखेंगे एक सॉस पैन और उसमें हम डालेंगे 2-3 कप भर के पानी और साथ में ही अब डाल देंगे यहाँ पे मटर तो मटर वैसे तो यह फ्रोजन है अगर आपके पास हरी मटर है तो भी आप इसी प्रोसीजर को फॉलू करें अब साथ में ही डाल देंगे यहां पे 6-7 काजू और उसी के साथ यहां पे मैंने 2 टमाटर भी दे लिये हैं उन्हें बस इस तरह से पीछे से हम कट लगा देंगे और दोनों टमाटर को भी इसी में हम एड़ कर देंगे टमाटर के पीछे इस तरह कट लगाने से ये बहुत अच्छे से बॉयल भी हो जाते हैं और इन्हें छीलने में बहुत आसानी हो जाती है और अब लास्ट में हम डालेंगे यहाँ पे मखाने तो जितने हमने मखाने लिये थे उसमें से थोड़े मखाने हम इसमें डाल देंगे और उसके बाद इन्हें अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे और उसके बार धक्कन लगाके हम इसे बॉयल कर लेंगे जब तक कि मटर सौफ्ट न हो जाए और इसमें एक दो बॉयल ना आ जाए तब तक आपको यहाँ पे इसे उभालना है तो देखी फ्रेंड्स आप वीडियो में देख सकते हैं कि मटर जो है बहुत अच्छे से बॉयल हो गई है और पहले से सौफ्ट भी हो गई है और टमाटर भी पूर्ज तरह से सौफ्ट हो गए हैं तो बस इन्हें इतना ही कोक करना है अब गैस की फ्लेम आप बंद कर दीजिए और ये सारे चीजों को हम ने एक निकाल लेंगे चल्ली में इस तरह की चल्ली आती हैं उसी में सब को हम ट्रांसफर कर लेंगे और उसके बाद हम इने प्लेट पे रख देंगे जिससे के ये थोड़ इसी ठंडी हो जाए और अब इन में से हम काजू, मखाने और टमाटर को अलग कर लेंगे और मटर को कर लेंगे अलग तो दोस्तों सर्दियों के मौसम में मटर की ये रेसिपी बहुत ही जादा टेस्टी रखती है और सभी को ये पसंद भी बहुत आती है अगर आपके घर पे कोई अचानक से महमान आ गया हो और आपके पास सबजी अवेलिबल ना हो उस टाइम पे तो जटपट से आप मटर क ये रेसिपी बना सकते हैं ये सभी को बहुत पसंद आएगी बनाने में एकदम एज़ी है और खाने में सूपर टेस्टी होती है तो देखी फ्रेंड्स यहाँ पे हमने मटर को अलग कर लिया है और सभी चीज़ों को कर लिया है अलग तो मटर को तो साइड में रख देंगे उसके बाद हम टमाटर को चील लेंगे तो हमने जो स्टार्टिंग में कट लगाया था उसकी बज़े से इसका जो चिलका है वो बहुत आसानी से निकल जाता है और उसके बाद हम लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और सभी को अब इसमें डाल के बिलकुल स्मूथ फाइन हम पेस्ट बना के तयार कर लेंगे तो मखाने और काजू को आप डाल दे और टमाटर को थोड़ा सा चौप करके डाल दे चाकू से ऐसे ही रफली आप इने काट ले और उसके बाद इसमें एड़ कर दे और धक्कन लगा के बिना पानी का आपको इसे पीस के तयार करना है तो यहां पे आप सभी से मेरी एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है अगर आपको आज की रेशिपी वीडियो अच्छी लग रही हो तो नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ होता है उसे आप जरूर प्रेस करें आपके वीडियो को लाइक करने से मुझे भी पता चलता है कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करके अपने फीडबैक मेरे साथ जरूर शेयर किया कीजिए और अब साथ में ही यहाँ पे मैंने एक हरी मिर्च और थोड़ा सा अधरक का टुकड़ा है उसे भी इसी में डाल देंगे तो अधरक को दो लीजे और उसे छील लीजे उसके बाद रफली चॉप करके इसमें डाल दे और ढखकन लगा के अब इसे हम पीस लेंगे तो लीजे फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो पेस्ट है वो बन के बिलकल तयार हो गया है एक दम स्मूथ बिलकल फाईन बहुती ज़्यादा रेच बहुती टेस्टी हमारी रेसिपी बनने वाली है फ्रेंड्स तो एक बार आप मेरे कहने से यह रेसिपी जरूर बना कर देख तो गैस की फ्लेम आप मीडियम टू लो रखें जिससे की मखाने जलेना बहुत अच्छे से रोस्ट आपको यहां पे ने कर लेना है तो इन्हें रोस्ट करने के बाद गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और चलते हैं next step में तो यहां पे हम लेंगे एक बाउल और उसमें हम सारे सूखे मसालों को एड़ करेंगे तो सबसे पहले मैंने डाला है थोड़ा सा हल्दी पाउडर साथ में ही थोड़ा सा धनिया पाउडर और उसी के साथ वन फोर चमच लाल मिर्ची का पाउडर उसी के साथ यहाँ पे हम एड़ करेंगे 1-4 चमच गरम मसाला और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और साथ में ही यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ा सा सबजी मसाला अगर आपके पास सबजी मसाला ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं या फिर इसकी जगए पे आप किचिन किंग मसाला भी यूज़ कर सकते हैं और अब साथ में हम यहाँ पे डालेंगे थोड़े से कलर के लिए कश्मीरी लाल मिस्ट इससे कलर बहुत अचा आता है सबजी का साथ में ही डाल देंगे थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से इने मिक्स कर लेंगे तो इस तरह जब हम मसालों का पेस्ट बना के पहले से तयार कर लेते हैं तो इससे हमारे दो फाइदे होते हैं कि हमारे जो मसाले होते हैं वो बिलकुल भी नहीं चलते हैं और सबजी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो देखे यहाँ पे यह मसाले बनके तो तयार है इनको हम रखते हैं साइड में तो चलते हैं गैस की तरफ तो यहाँ पे इन मखानों को मैंने पैन में ही छोड़ दिया था गैस की फ्लेम उसी टाइप मैंने बंद कर दी थी अब इन्हें मैंने निकाल लिया है और उसी पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा कोकिंग ओयल लगवक तीन से चार चमच और जैसे ही कोकिंग ओयल गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले हम यहाँ पे डालेंगे प्याज तो इस तरह एक प्याज को मैंने रिंग्स में काट के रखा था उन्हें बस बहुत हलका सा हमें यहाँ पे फ्राई करना है तो आप चाहें तो यहां पे rings में ना काट के उन्हें लंबाई में भी कट कर सकते हैं जैसे कि हम कड़ाई पनीर बगेरा के लिए बनाते हैं उसी तरह से तो बस इस तरह बस बहुत हलका सा इन्हें roast करेंगे हलका सा fry करेंगे और इन्हें हम निकाल लेंगे और उसके बाद हम same pen में डालेंगे थोड़ा सा जीरा साथ में ही डालेंगे यहाँ पे long और थोड़ी सी काली मिर्च साथ में ही डालेंगे एक तेजपात पत्ता तो इसके अलाबा आपके पास और कोई भी खड़े मसाले हों तो आप उनको भी यहाँ पे एड़ कर सकते हैं बस सभी को बहुत हल्गी गैस पे एक दो सेगंड के लिए भून लेंगे और उसके बाद यहाँ पे हम एड़ करेंगे एक बड़े साइच का प्याज जिसे मैंने बिल्कुल फाइन चौप कर लिया है चौपर में डाल गे तो बस डालने के बाद इन्हें अच्छे से मिक्स करना है और इन्हें भून लेना है जब तक कि इनका कलर थोड़ा सा चेंज न हो जाए तो दोस्तों मटर और मखाने की ये रेसिपी शायद आपने बहुत बार बनाई होगी पर इसे बनाने का बिल्कुल नया और इजी तरीका आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ तो आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लग रही हो तो उसके बाद हम यहाँ पे एड़ करेंगे मसाले जो हमने सभी का पेस्ट बना के तयार किया था उन्हें इसमें आप डाल दें और इन्हें भी प्याज के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए आप यहाँ पे से पका लें जब तक की मसालों में से अच्छे से ओयल सेपरेट ना होने लगे और अच्छी सी खुश्बू ना आने लगे तब तक आपको यहाँ पेने भूनना है उसके बाद सबजी का फ्लेबर और ज़्यादा बढ़ाने के लिए यहाँ पे हम एड़ करेंगे एक चमच भर के कसूरी मेथी क्योंकि रेस्टरेंट बगेरा में या फिर साधी पार्टियों में जब यह सबजी बनाई जाती है तो उसमें कसूरी मेथी जरूर डाली जाती है जिससे सबजी का स्वाज जो है कई गुना बढ़ जाता है और आप देख सकते हैं कि मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है उसके बाद हम उस पेस्ट को इसमें एड़ कर देंगे जो हमने बना के तयार किया था टमाटर का, काजू का और मखाने का अच्छे से डालने के बाद मिक्सी में थोड़ा सा पानी और डालने और घुमाते हुए सारे पेस्ट को निकाल के इसमें डाल दे अच्छे से अब ग्रेवी को यहाँ पे आपको मिक्स करना है और इसे पकाना है क्योंकि जितनी अच्छी आप यहाँ पे ग्रेवी बना के तयार करेंगे उतनी ही ज़्यादा टेस्टी हमारी सबजी बनेगी क्योंकि हर सबजी में में ग्रेवी होती है जितने अच्छे से ग्रेवी आप बना के तयार करेंगे जितनी tasty होगी उसकी gravy सबजी भी उतनी ही ज़्यादा delicious लगती है तो अच्छे से यहाँ पे आप इसे पका लें और उसके बाद हम इसमे एड़ करेंगे पानी तो यहाँ पे आप पानी गुनगुना डाले ठंडा बिल्कुल भी न डाले और सबजी की gravy आपको कैसी रखनी है कितनी पतली या फिर कितनी गाडी रखनी है उसके सबसे आप यहाँ पे पानी एड़ कर दें और अच्छे से mix कर लें और फिर ढखका लगाके आपको यहाँ पे से cook करना है तो देखी दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्रेवी में बहुत अच्छा उबाल आ गया है तो अब हम सारी मतर को उठा के इस ग्रेवी में डाल देंगे अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे और बस एक दो मिनट के लिए और कुक कर लेंगे वैसे तो मतर अच्छे से सॉफ्ट हो गई है पर थोड़ी बहुत अगर कसर रह गई होगी तो एक दो मिनट में वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी तो बस जादा नहीं एक दो मिनट ही हमें यहाँ पे कुक करना है और लीजे फ्रेंड्स तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी, अमेजिंग सी सबजी बस अब लास्ट में इसमें हम डाल देंगे प्याज के छले और जो हमने मखानों को रोस्ट करके रखा था वो सारे मखाने आप इसमें डाल दे और अब दोनों को डालने के बाद बहुत अचे से इसे मिक्स कर दें और मिक्स करने के बाद आप यहाँ पे धेर सारा हरा धनिया इसको पर डाल सकते हैं अगर आपकी इच्छा हो तो वैसे आज मेरे पास हरा धनिया था नहीं तो मैंने इसकिप कर दिया है पर आपके पास हो और आप डालना चाहते हैं तो आप इसमें हरा धनिया एड़ कर सकते हैं और आप ग्रेवी देख सकते हैं इसकी कितनी ज़्यादा रिच बनी है फ्रेंड्स बहुत ही अमेजिंग टेस्टी सबजी बनी है एक बार आप इसे जरूर बनाए तो चलिए दोस्तों आप सब्जी को गर्मा गर्म सर्व भी कर लेते हैं तो इस तरह एक छोटी सी कड़ाई में मैंने सब्जी को कर लिया है सर्व और गर्मा गर्म आप इसे किसी भी रोटी पराठे या पूरी के साथ सर्व कर सकते हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है फ्रेंड्स मटर और मखाने के ये सब्जी जो अक्सर हम रेस्टेंट, होटल या फिर शादी पार्टियों में जाकर खाते हैं तो अगर आपके घर पे कोई महमान आने वाला हो तब आप जट पट से से बना के तयार कर सकते हैं या फिर लंच और डिनर में कभी भी एंज़ाय कर सकते हैं बनाने में एकदम आसान और खाने में सुपर डिलिशस तो दोस्तों अगर आपको आज की रेसिपी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें साथ ही इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करना फ्री होता है तो मैं मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में, एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई and टेक केर